दर्शकों, जय माता दी। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 26 सितंबर दिन सोमवार से शारदीय नवरात्रि का आरंभ हो रहा है। माना जाता है कि इन नौ दिनों में माँ दुर्गा धरती पर भ्रमण भ्रमण करती हैं और सभी भक्तों के कष्टों को दूर करती हैं और सभी की मनोकामनाओं को भी पूर्ण करती हैं। नवरात्रि के इन नौ पावन दिनों में यदि आप माँ दुर्गा को प्रसन्न करना चाहती हैं और अपनी मनोकामना को पूर्ण करना चाहते हैं तो पहले दिन ही आप घट स्थापना के शुभ मुहूर्त पर ही इस उपाय को अवश्य करें। घट स्थापना के दौरान जब भी आप कलश रखें तो उसके नीचे आप कोई भी अनाज अवश्य रखें। आप अक्षत रख सकते हैं, गेहूं के दाने रख सकते हैं। यदि आप चावल के दाने रख रहे हैं कलश के नीचे तो उन चावलों को दानों को आप केसर से मिश्रित कर लें, उस पर कलश की स्थापना करें। और जब आप आम के पत्ते या अशोक के पत्ते उस कलश में रखकर फिर श्रीफल उस पर रखते हैं तो उन आम के पत्तों पर आप कुमकुम से माँ लक्ष्मी का यानी कि श्रीम लिख लें। श्रीम उन सभी पत्तों पर नौ पत्ते रख रहे हैं आप, ग्यारह पत्ते रख रहे हैं, उन सभी पर आप श्रीम लिख लें। इससे क्या होगा कि नवरात्रि के इन नौ दिनों में माँ दुर्गा स्वरूप माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से विराजमान होंगी और इन नौ दिनों में आपको कोई ना कोई खुशखबरी अवश्य ही प्राप्त होगी। या तो कोई आपका बड़ा कार्य पूर्ण होगा या फिर आपकी कोई ऐसी मनोकामना है जो बहुत समय से अटकी होगी, वह भी पूर्ण हो सकती है। इसलिए आप इस उपाय को अवश्य करिएगा। साथ ही में नवरात्रि के इन नौ दिनों में आप माँ के समक्ष नौ दीपकों की ज्योत अवश्य ही जलाएं। वैसे तो बहुत से लोग अखंड ज्योत भी जलाते हैं, लेकिन यदि आप